हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में बाटी चोखा देखना कैसा होता है, सपने में बाटी चोखा खाना कैसा होता है, सपने में बाटी चोखे की विभिन्न अवस्थाएँ हमारे जीवन पर क्या प्रभाव डालती हैं, आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिख दें। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के माध्यम से पूछ भी सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दिया जा सके। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बाटी चोखा जिसको हम अक्सर आनंद के लिए खाते हैं, इसके अलावा पिकनिक वगैरह पर भी जाते हैं तो इसको खूब चाव से खाते हैं क्योंकि ये हमारा ट्रेडिशनल फूड है। इसके अलावा इसको बिहार, उत्तर प्रदेश एवं उत्तरी राज्यों में खूब ज़्यादा पसंद किया जाता है। खासकर बिहार में तो ये बाटी चोखा बिहार की शान बोला जाता है। अब बात कर लेते हैं सपने में बाटी चोखा देखना कैसा होता है। तो मैं आपको बता दूं, स्वप्न विज्ञान के अनुसार सपने में बाटी चोखा देखना बेहद ही बढ़िया होता है। वहीं बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में बाटी चोखा बनाते हुए अपने आप को देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप सपने में स्वयं को बाटी चोखा बनाते हुए देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आप लोगों के लिए, समाज के लिए कुछ अच्छा कार्य कर सकते हैं। वहीं बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में बाटी चोखा खाते हुए अपने आप को देखते हैं तो ये भी बढ़िया होता है। इसका मतलब होता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आप अपने जीवन में आनंद का जो अनुभव कर सकते हैं। वहीं बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में दूसरों को बाटी चोखा खाते हुए देखते हैं तो ये भी बढ़िया होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके संबंधियों की, आपके मित्रों की संख्या बढ़ने वाली है, आपका सोशल सर्कल बढ़ सकता है। वहीं बात कर लेते हैं, आप अपने संबंधियों के साथ, अपने दोस्तों के साथ मिलकर बाटी चोखा का आनंद ले रहे हैं, उड़ा रहे हैं इसकी दावत को। अगर ऐसा सपना आपको आता है तो ये भी अच्छा ही होता है। इसका मतलब होता है निश्चित ही आने वाले समय में आपको आपके पड़ोसियों, आपके सहयोगियों, आपके मित्रों का काफ़ी भरपूर साथ मिलेगा, जिससे आने वाले भविष्य में आपकी थोड़ी मोड़ी दिक्कतें या थोड़ी मोड़ी समस्याएं हैं उनको हल करने में काफ़ी आपको सहूलियत होगी और आपको आनंद के पल मिलेंगे। वहीं बात कर लेते हैं, अगर आप वर्तमान के समय में आप बहुत ज़्यादा टेंशन में हैं, अपने काम से थोड़ा बहुत ब्रेक चाहते हैं या अभी के टाइम पर अपनी जिम्मेदारियों से थोड़ा ब्रेक लेना चाहते हैं, ऐसे में अगर आपको बाटी चोखा आता है सपने में तो इसका मतलब होता है निश्चित ही आने वाले समय में आपको जो है रेस्ट करने का अवसर प्राप्त हो सकता है। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आई होगी तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखें। Thank you for watching.